नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आज अपन बात करने वाले हैं Rajasthan History के अंदर महाराणा कुम्भा की। देखिए, महाराणा कुम्भा के शासनकाल से एक क्वेश्चन आपके एग्जाम के अंदर जरूर मिलेगा। सो आप महाराणा कुम्भा और महाराणा सांगा और महाराणा प्रताप, इन तीनों को आप अच्छी तरीके से पढ़िएगा। आज अपन बात करने वाले हैं महाराणा कुम्भा के बारे में। देखिए, इससे पहले वाला जो वीडियो था उसके अंदर अपन ने बात की थी महाराणा मोकल के बारे में। महाराणा मोकल की चौदह सौ तैंतीस के अंदर हत्या हो जाती है और हत्या करने वाले दो व्यक्ति होते हैं, चाचा व मेरा व उनका एक साथी होता है महपा पंवार की साथ सहायता से मोकल की हत्या करवा दी जाती है। फिर चौदह सौ तैंतीस से चौदह सौ अड़सठ तक जो शासन करता है वह होता है महाराणा कुम्भा। महाराणा कुम्भा एक जो मेवाड़ का शासन है उसके अंदर एक बहुत ही महान शासक होता है। इसके बारे में देखिए, इसके पिता की अपन बात करें तो राणा मोकल जो था वो इनका पिता और इनकी माता का नाम था सौभाग्य देवी। यदि अपन इसके गुरु की बात करें तो महाराणा कुम्भा के गुरु थे हीरानंद और संगीत गुरु थे सारंग व्यास, यानी सारंग व्यास थे वो तो थे इनके संगीत गुरु, जबकि आध्यात्मिक गुरु थे वो थे हीरानंद, जैन आचार्य हीरानंद। महाराणा कुम्भा संगीत के अंदर बहुत प्रवीण था और ये वीणा बजाने में बहुत माहिर था, यानी जो इनका वाद्य यंत्र है महाराणा कुम्भा का वो है वीणा। ये पिछली बार एग्जाम में आ रखा है, आ, फिर भी आप ध्यान रखिएगा, जो महाराणा कुम्भा का वाद्य यंत्र है वो है वीणा। और इनके दो पुत्र थे, एक तो थे उदय यानी उदयकरण और एक था रायमल, और एक इनकी पुत्री थी रमाबाई जो संगीत के अंदर संगीत शास्त्र में बहुत मान थी, इसलिए उसे वागीश्वरी भी कहा जाता है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। फिर देखिए महाराणा कुम्भा की कुछ उपाधियां हैं, यानी महाराणा कुम्भा को किन किन उपाधि द्वारा आ, आ, बताया जाता है कि इनको राजगुरु, शैल गुरु, छाप गुरु, हाल गुरु, राणो रासो, हिंदू सुल्तान, दान गुरु, अभिनव भरताचार्य, टोडरमल और धीमान आदि उपाधियों द्वारा नवाजा गया या आदि उपाधियां इन्होंने धारण की थी। अब देखिए कुंभा की जानकारी देने वाले स्रोत, यानी ऐसे कौन कौन से स्रोत हैं जिनके द्वारा अपन को कुंभा की जानकारी मिलती है। तो देखिए, एक तो कुंभलगढ़ का जो शिलालेख है उसके द्वारा अपन को कुंभा की जानकारी मिलती है, और एक कवि राजा श्यामलदास का एक ग्रंथ है जो 2016 के अंदर एग्जाम हुआ था, उसके अंदर यह आया था वीर विनोद किसके द्वारा रचित है, तो ये कवि राजा श्यामलदास द्वारा रचित वीर वीर विनोद द्वारा भी अपन को क्या मिलती है, कुंभा के बारे में जानकारी मिलती है। फिर देखिए कुंभा जब शासक बना तो इनके सामने दो समस्याएं थी, एक तो इनके पिता की हत्या हो रखी थी और उसका बदला लेना था, और मोकल के समय रायमल जो उसका मामा था रणमल राठौड़, उसका मेवाड़ के अंदर प्रभाव बहुत ज़्यादा हो रखा था, उसके प्रभाव को भी कम करना ये भी इनके सामने एक समस्या थी। तो फिर कुंभा ने क्या किया, रणमल की सहायता से चाचा व मेरा की हत्या करवा दी और जो महपा पंवार था उनका साथी वो भागकर कहाँ चला जाता है, मोहम्मद खिलजी प्रथम के पास शरण ले लेता है। इसके कारण मालवा और जो मेवाड़ है उनके मध्य शत्रुता उत्पन्न हो जाती है। इसके कारण ही सारंगपुर का युद्ध होता है आपके चौदह सौ सैंतीस के अंदर एमपी में। और दूसरा युद्ध होता है बैराटगढ़ का युद्ध, ये भी जो महमूद खिलजी प्रथम है उस वह और कुंभा के मध्य चौदह सौ सत्तावन के अंदर पुनः युद्ध होता है। अपन इन युद्धों को पढ़ते हैं। अब देखिए सारंगपुर का युद्ध, सारंगपुर का युद्ध कुंभा व महमूद खिलजी प्रथम के मध्य हुआ था। सारंगपुर का युद्ध नंबर एक, सारंगपुर का युद्ध। अब देखिए सारंगपुर का जो युद्ध है वो हुआ था आपके चौदह सौ सैंतीस के अंदर। ये डेट भी आप ध्यान रखिएगा चौदह सौ सैंतीस, और ये हुआ था एमपी के अंदर। ये किन किन के मध्य हुआ, तो एक तो महाराणा कुंभा व जो मालवा का सुल्तान था महमूद खिलजी प्रथम, महमूद महमूद खिलजी प्रथम, इन दोनों के मध्य युद्ध ये युद्ध हुआ था। युद्ध का जो तत्कालीन कारण था वह था महापा पंवार को शरण देने के कारण वह इसने लौटाने से भी मना कर दिया। तो यह कुंभा ने जो आक्रमण कर दिया कहाँ पर, मालवा पर, और ये सारंगपुर का युद्ध होता है। इसके अंदर ये कुंभा विजय हो जाता है और महमूद खिलजी प्रथम की पराजित हो, यानी पराजय हो जाती है। सारंगपुर के युद्ध में महमूद खिलजी फर्स्ट की पराजय व कुंभा इसके अंदर क्या हो जाता है, विजय हो जाता है। इस विजय के उपलक्ष्य में कुंभा चित्तौड़ के अंदर एक इमारत या एक टॉवर का निर्माण निर्माण कराता है, जिसे अपन बोलते हैं विक्ट्री टॉवर या विजय स्तंभ। इस जीत की खुशी में कुंभा ने चित्तौड़ के अंदर क्या करवाया? विजय स्तंभ का निर्माण करवाया। चित्तौड़ में विजय स्तंभ या जिसे अपन क्या बोलते हैं विक्ट्री टावर, या इसे कीर्ति स्तंभ भी आ, कहते हैं, यानी का, काफी बुकों में लिखा हुआ कीर्ति स्तंभ, स्तंभ का निर्माण करवाया। और देखिए ये जो कीर्ति स्तंभ है इसके बारे में अपन थोड़ी सी बात कर लेते हैं। देखिए एक तो है विजय स्तंभ या कीर्ति स्तंभ, और एक और टावर है चित्तौड़ के अंदर जिसे अपन बोलते हैं जैन कीर्ति स्तंभ। एक तो हो गया विजय स्तंभ और दूसरा है जैन कीर्ति स्तंभ। इसे अपन क्या बोलते हैं? कीर्ति स्तंभ भी कहते हैं। अब देखिए ये चौदहवीं सदी के अंदर बना था, जबकि यह बारहवीं सदी के अंदर सदी में इसका निर्माण करवाया था। इसका निर्माण किसने करवाया? कुंभा द्वारा करवाया गया, जबकि इसका यानी जैन कीर्ति स्तंभ का निर्माण करवाने वाला एक महाजन था, जैन महाजन जीजा शाह द्वारा निर्माण करवाया गया, जीजा शाह द्वारा निर्माण करवाया गया। अब देखिए जो विजय स्तंभ है उसके अंदर नौ मंजिलें हैं, यह नौ मंजिली इमारत है, जबकि यह सात मंजिली इमारत है। यानी जो जैन कीर्ति स्तंभ है उसके अंदर सात मंजिलें हैं, जबकि विजय स्तंभ के अंदर कितनी मंजिल है? नौ मंजिली इमारत है। और इसके जो तीसरी मंजिल है, तीसरी मंजिल पर नौ बार अल्लाह शब्द लिखा हुआ है। यानी जो विजय स्तंभ की जो तीसरी मंजिल है उसके ऊपर नौ बार अल्लाह शब्द लिखा हुआ है। और देखिए जो विजय स्तंभ है उनके शिल्पी थे, विजय स्तंभ के शिल्पी का भी आपको नाम ध्यान रखना है। एक तो था जेता, जेता वह उनके तीन पुत्र थे, तीन पुत्र थे। एक तो था नापा, पूमा व पूंजा।
ये इन चारों ने इसका यानी विजय स्तंभ का निर्माण करवाया। सारंगपुर का युद्ध कब हुआ? चौदह सौ सैंतीस के अंदर एमपी के अंदर हुआ। ये कुंभा व महमूद खिलजी जो मालवा का सुल्तान था उनके मध्य हुआ था। अब देखिए जो सारंगपुर का युद्ध है वह महमूद खिलजी इसके अंदर पराजित हो जाता है और कुंभा क्या हो जाता है? विजय। यानी जो सारंगपुर का युद्ध है उसमें कुंभा की विजय हो जाती है। इस कारण कुंभा ने चित्तौड़ के अंदर एक विजय टावर या विक्ट्री टावर या जिसे अपन क्या बोलते हैं कीर्ति स्तंभ का निर्माण करवाया था। कीर्ति स्तंभ यह चौदहवीं सदी के अंदर यानी जो कुंभा के समय बना था, जबकि एक दूसरी इमारत है जैन स्तंभ, जैन कीर्ति स्तंभ, जो कि बारहवीं सदी में महाजन जीजासवा द्वारा इसका निर्माण करवाया गया। विजय स्तंभ नौ मंजिली इमारत है, जबकि जैन कीर्ति स्तंभ के अंदर सात मंजिल हैं। जबकि विजय स्तंभ की जो तीसरी इमारत है उसके ऊपर नौ बार अल्लाह शब्द का अल्लाह शब्द या अल्लाह वर्ड लिखा हुआ है। और देखिए जो विजय स्तंभ या कीर्ति स्तंभ है उसमें उसका जो शिल्पी है वो है जेता और उनके तीन पुत्र हैं नापा, पोमा व पूंजा। और आप ध्यान रखिएगा विजय स्तंभ एकमात्र इमारत है जिसके ऊपर सबसे पहले यानी विजय स्तंभ के ऊपर सबसे पहले एक रुपए का डाक टिकट जारी हुआ था। यानी इसके ऊपर एक रुपए का क्या हुआ है? डाक टिकट, डाक टिकट जारी हुआ है। ये कब हुआ है? पंद्रह अगस्त, पंद्रह अगस्त ये डाक टिकट जारी हुआ है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनपचास को। यानी जो विजय स्तंभ है उसके ऊपर राजस्थान की एकमात्र एक सबसे पहली इमारत है जिसके ऊपर एक रुपए का डाक टिकट पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ उनपचास को जारी हुआ था। और देखिए ये विजय स्तंभ माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, माध्यमिक शिक्षा बोर्ड, शिक्षा बोर्ड व राजस्थान पुलिस, राजस्थान पुलिस का प्रतीक चिन्ह है। यानी जो विजय स्तंभ है वो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड व राजस्थान पुलिस का क्या है? प्रतीक चिन्ह है, प्रतीक चिन्ह है। फिर अपन बात करते हैं नेक्स्ट। इसके बाद कुंभा ने एक और युद्ध किया था जिसे अपन बोलते हैं बैराटगढ़ का युद्ध। अब देखिए बैराटगढ़ के युद्ध से पहले कुछ और घटनाएं हुई थी। एक है चंपानेर की संधि, ये चंपानेर की संधि ये होती है आपके चौदह सौ छप्पन के अंदर। और एक संधि है आवल बावल की संधि, आवल व बावल की संधि, ये संधि होती है चौदह सौ तिरपन के अंदर। अब देखिए ये चंपानेर की संधि तो होती है, एक तो मालवा का जो सुल्तान है महमूद खिलजी प्रथम, महमूद खिलजी प्रथम व गुजरात का एक शासक होता है कुतुबुद्दीन शाह, गुजरात का शासक कुतुबुद्दीन शाह, इन दोनों के मध्य ये चंपानेर की संधि होती है। और इनके मध्य ये संधि इसलिए होती है कि मेवाड़ के ऊपर आक्रमण कर और मेवाड़ को जीत कर जो धन है वो इन दोनों के मध्य यानी बांट लेना, इसलिए ये संधि हुई थी। और जबकि जो आवल बावल की संधि है, आवल बावल की संधि है, ये हुई थी कुंभा व राव जोधा के मध्य, राणा कुंभा व राव जोधा, इन दोनों के मध्य ये संधि हुई थी। और इस संधि के कारण राव जोधा को जो मंडोर का राज्य है वो मिला था। और मेवाड़ व मारवाड़ की जो सीमा है इस संधि के बाद तय हुई थी। और ये संधि करवाने वाली थी हंसाबाई, हंसाबाई की मध्यस्थता से इस ये संधि हुई थी। अब देखिए चंपानेर की संधि के बाद ये दोनों मिलकर मेवाड़ पर आक्रमण करते हैं और मेवाड़ पर आक्रमण करने से पूर्व ही कुंभा अपनी कूटनीति की सहायता से इन दोनों के मध्य मतभेद उत्पन्न कर देता है और फिर भी ये युद्ध होता है इनके ऊपर, यानी इनके ऊपर आक्रमण होता है बैराटगढ़ का, बैराटगढ़ का, बैराटगढ़ का युद्ध ये कब होता है? चौदह सौ सत्तावन के अंदर। और इसमें भी कुंभा की विजय हो जाती है, यानी जो बैराटगढ़ का युद्ध है उसमें भी क्या होता है, कुंभा की विजय हो जाती है। और ये बैराटगढ़ का युद्ध कहाँ होता है? भीलवाड़ा के अंदर होता है, भीलवाड़ा के अंदर। और बैराटगढ़ के विजय की खुशी में कुंभा ने बदनौर भीलवाड़ा के अंदर एक कुशला माता का मंदिर बनवाया जाता है कुंभा के द्वारा। इस युद्ध की खुशी में जो इस युद्ध की खुशी में कुंभा कुशला माता का मंदिर ये बनवाया जाता है बदनौर भीलवाड़ा में। यानी बैराटगढ़ की खुशी में एक मंदिर का निर्माण करवाता है कुशला माता का मंदिर बदनौर भीलवाड़ा के अंदर महाराणा कुम्भा इस मंदिर का क्या करते करवाते हैं, निर्माण करवाते हैं। अब देखिए इसके बाद अपन बात करते हैं महाराणा कुम्भा कुछ ग्रंथों यानी कुछ ग्रंथ लिखते हैं उनके बारे में। अब देखिए महाराणा कुम्भा द्वारा लिखित ग्रंथ, महा महाराणा कुम्भा द्वारा लिखित ग्रंथ नंबर एक संगीत राज, ये कुंभा का एक वृद्ध और सबसे प्रसिद्ध ग्रंथ है और इसके ऊपर क्वेश्चन आया था पटवारी 2000 जो 15-16 का एग्जाम था उसके अंदर कि जो महाराणा कुम्भा का संगीत राज जो ग्रंथ है इसके अंदर कितने अध्याय हैं, तो आप ध्यान रखिएगा इसके अंदर पांच अध्याय है, ठीक है। फिर नंबर दो बात करते हैं संगीत राज संगीत मीमांसा, यह भी एक कुंभा कुंभा द्वारा रचित ग्रंथ है। संगीत राज संगीत मीमांसा, संगीत रत्नाकर, सूर प्रबंध। नंबर पांच कामराज रतिसार, यह भी एक कुंभा द्वारा रचित ग्रंथ है। और एक रसिक प्रिया, रसिक प्रिया यह कुंभा द्वारा रचित एक टीका है, रसिक प्रिया एक टीका है। जयदेव का एक ग्रंथ था गीत गोविंद, जयदेव के ग्रंथ, जयदेव के ग्रंथ गीत गोविंद, पर एक टीका लिखी थी जिसका नाम है रसिक प्रिया। अब देखिए ये भी आपको ध्यान रखने हैं, संगीत राज जिसके अंदर पांच अध्याय है, संगीत मीमांसा, संगीत रत्नाकर, शून्य प्रबंध, कामराज रतिसार, रसिक प्रिया, जो कि जयद्वार जयदेव द्वारा ग्रंथ एक लिखा हुआ था गीत गोविंद, यह जयदेव का एक ग्रंथ है, उस पर एक टीका लिखी हुई है रसिक प्रिया, जो कि किसने लिखी, महाराणा कुंभा के द्वारा। अब देखिए एक ग्रंथ है एकलिंग महात्म्य, एकलिंग महात्म्य यह कान्हा व्यास द्वारा, ये कान्हा व्यास द्वारा लिखित ग्रंथ है और इस ग्रंथ का एक अध्याय है राज वर्णन, यह स्वयं कुंभा द्वारा लिखित है। यानी जो कान्हा व्यास द्वारा रचित एक लिंग महात्म्य जो ग्रंथ है उसका एक अध्याय है राज वर्णन, वो स्वयं कुंभा द्वारा लिखित लिखित यानी लिखा गया है। फिर देखिए जो कुंभा द्वारा जो निर्माण करवाए गए हैं उनके बारे में, कुंभा द्वारा निर्माण कार्य। अब देखिए कुंभा ने आ, कई सारी इमारतों का निर्माण करवाया है, उसके बारे में आपको ध्यान रखना है। देखिए जो मेवाड़ है, मेवाड़ के अंदर कहा जाता है चौ चौरासी दुर्ग है, 84 गढ़ या दुर्ग हैं, जिसके अंदर से बत्तीस दुर्गों का निर्माण, दुर्गों का निर्माण स्वयं कुंभा स्वयं कुंभा ने करवाया। अब देखिए कुछ किलों का नाम है, जैसे नंबर एक कुंभलगढ़, ये कुंभा ने अपनी रानी कुंभल देवी के याद में इस कुंभलगढ़ का निर्माण करवाया। और इस कुंभलगढ़ के अंदर अपन जब किले पढ़ेंगे यानी जो दुर्ग पढ़ेंगे तो इसके बारे में संपूर्ण जानकारी पढ़ेंगे, लेकिन अपन जो मोटी मोटी बातें हैं वो अपन देख लेते हैं। जैसे कुंभलगढ़, इसका निर्माण कुंभा द्वारा उसकी जो रानी है कुंभल देवी, उसके याद में इसका निर्माण करवाया गया। ये कहाँ है? तो यह राजसमंद, ये राजसमंद के अंदर है। और ये कुंभलगढ़ जो मेवाड़ व मारवाड़ की जो सीमा है उसके ऊपर स्थित है। और देखिए कुंभलगढ़ के अंदर एक दुर्ग है कटारगढ़, इसे मेवाड़ की आंख कहा जाता है और ये कुंभा का जो निवास स्थान था, यानी जो कटारगढ़ है वही कुंभा अधिकतर निवास करता था। अब देखिए अचलगढ़ जो कि सिरोही के अंदर, सिरोही के अंदर है, मा, माउंट आबू सिरोही। फिर देखिए मचान दुर्ग, बैराट दुर्ग, बैराट दुर्ग, ये बैराट दुर्ग कहाँ है? ये बदनौर, बदनौर भीलवाड़ा के अंदर। इसका भी निर्माण किसने करवाया? कुंभा द्वारा करवाया गया है। एक बोराट दुर्ग है, ये दुर्ग भी कहाँ है? सिरोही के अंदर है। इन सारों दुर्गों का निर्माण किसने करवाया? कुंभा ने करवाया। और देखिए कुछ मंदिर हैं जिनका भी निर्माण कुंभा द्वारा द्वारा करवाया गया, जैसे अभी अपने बात की थी कुशला माता का मंदिर, इसका निर्माण किसने करवाया? कुंभा ने करवाया। और देखिए एक है कुंभ स्वामी मंदिर, ये तो कहाँ है? कुंभलगढ़ के अंदर है, कुंभलगढ़ के अंदर है। और एक मंदिर है कुंभ स्वामी मंदिर, ये कहाँ है? चित्तौड़ के अंदर है। इन सभी मंदिरों का निर्माण किसने करवाया? कुंभा ने करवाया। और जो रणकपुर जैन मंदिर है, जैन मंदिर, इनका निर्माण भी किसने करवाया? कुंभा ने करवाया। यानी जो कुंभा है उसे स्थापत्य कला का जनक कहा जाता है। कुंभा को स्थापत्य कला का जनक कहा जाता है, यानी कुंभा है वो स्थापत्य कला का जनक कहा जाता है। फिर अपन बात करते हैं, एक कुंभा का एक प्रधान शिल्पी था मंडन, उसके बारे में, जिसने कुंभलगढ़ दुर्ग का निर्माण करवाया, या कुंभलगढ़ दुर्ग का जो प्रधान शिल्पी था वो था मंडन।
कुंभा का प्रधान शिल्पी कौन है? मंडन। अब देखिए मंडन के द्वारा कई सारे ग्रंथों का निर्माण किया गया है और ये मंडन ने किसका निर्माण किया करवाया? कुंभलगढ़ का ये प्रधान शिल्पी था। अब देखिए कुंभल ये इसने मंडन ने कई सारे ग्रंथ लिखे जिसके बारे में अभी अपन को ध्यान रखना है, जैसे प्रसाद मंडन, रूप मंडन, राज वल्लभ मंडन, देवता मूर्ति प्रकरण, वास्तु सार, वास्तु मंडन, कोदंड मंडन, शकुन मंडन। इन सभी ग्रंथों का जो निर्माण है वो किसने किया था? मंडन, जो कि क्या है कुंभा का प्रधान शिल्पी है, उसने इन सभी ग्रंथों की रचना की थी। अब देखिए मंडन का एक भाई था, मंडन का भाई नाथा, इसने एक ग्रंथ लिखा वास्तु मंजरी। और मंडन का एक पुत्र था गोविंद, मंडन का पुत्र गोविंद ने एक ग्रंथ लिखा था कलानिधि। मंडन का पुत्र गोविंद ने कलानिधि नामक ग्रंथ की रचना की। इन सभी ग्रंथों की रचना आ, किसने की? मंडन ने की। जबकि मंडन का एक भाई था नाथा, जिसने वह वास्तु मंजरी, और मंडन का एक पुत्र था गोविंद, जो कि कुंभा का कवि था और इसने कलानिधि नामक ग्रंथ की रचना की। अब देखिए कुंभा की हत्या करने वाला उसका पुत्र था उदा। उदा ने चौदह सौ अड़सठ में मामादेव कुंड ये कुंड कहाँ है? कुंभलगढ़ के अंदर है। कुंभलगढ़ के अंदर ये कुंड है मामादेव कुंड। इसके अंदर उदा ने चौदह सौ अड़सठ में मामादेव कुंड के पास कुंभा की हत्या कर दी। इसके बाद जो उदा है या उदयकरण है, ये चौदह सौ अड़सठ से चौदह सौ, सॉरी, चौदह सौ अड़सठ से चौदह सौ अड़सठ से चौदह सौ तिहत्तर तक ये शासन करता है। और उसके बाद इसकी आकाशीय बिजली गिर जाने के कारण उदा की मृत्यु हो जाती है। उसके बाद जो कुंभा का दूसरा पुत्र है रायमल, यह शासन करता है। इसके बाद अपन नेक्स्ट वीडियो में जो रायमल है और उसके बाद इसका पुत्र सांगा, वो मेवाड़ पर शासन करता है, उसके बारे में पढ़ेंगे। सो आप सभी लोगों से गुजारिश है कि मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।